नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Rao Manju Kitchen में। आज हम बनाएंगे आंवले का अचार। ये अचार टेस्टी होने के साथ साथ पौष्टिक भी बहुत होता है। आंवले में एंटीऑक्सीडेंट, आयरन, विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। आंवला बालों और आँखों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन जब आंवले का अचार डालते हैं तो ज़्यादातर लोगों को यही शिकायत रहती है कि आंवले का अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है, इसमें एक या फिर दो महीने में ही फंगस लग जाती है। तो आज हम जिस तरीके से ये आंवले का अचार बनाएंगे, ये एक महीने या 1 साल तो क्या, ये अचार 5 सालों तक भी ख़राब नहीं होगा। तो चलिए बनाते हैं आंवले का टेस्टी और चटपटा अचार। अचार बनाने के लिए हमने लिए हैं 1 किलो आंवले। ये बिल्कुल फ्रेश आंवले हैं। आंवले का अचार डालते टाइम इस बात का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए, आंवले बिल्कुल ताज़ा होने चाहिए। मैंने इनको अच्छे से धो लिया 3 बार साफ पानी से और एक बार गुनगुने पानी में 2 चम्मच नमक डालकर धोया है और इनको साफ कपड़े से भी अच्छे से पोंछ लिया। इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है, इनको साफ पानी से धोने के बाद गुनगुने पानी में नमक डालकर ज़रूर धोना है। यदि हम इनको अच्छे से धोकर और साफ़ करके अचार डालेंगे तो अचार लंबे टाइम तक चलता है। आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि ये आंवला ख़राब है, तो ये आंवला ख़राब नहीं है, इसके ऊपर पत्तों के निशान हैं। ये देखिए, ये निशान दूसरे आंवलों पर भी है, तो ये ख़राब नहीं है। मैं आपको दिखाती हूँ आंवला कौन सा ख़राब है। ये देखिए, जो ये आंवला है इसके ऊपर इस तरह का ये हल्का सा निशान है, इसका मतलब है ये आंवला थोड़ा ख़राब है। इस तरह के आंवले को अचार में नहीं डालेंगे, इसको साइड में रख देंगे। और ये जो इसके ऊपर इस तरह के पत्तों के निशान हैं, ये आंवले बिल्कुल सही है, इनका अचार डाल सकते हैं। अब लेंगे आटा छालने वाली छलनी। आपके पास चावल छालने वाली छलनी है तो वो भी ले सकते हैं। अब आंवले को इसके अंदर डाल देंगे और यदि आपके पास स्टीमर है तो आप इनको उसमें भी पका सकते हैं। कढ़ाई में हमने 2 गिलास पानी पहले से ही गर्म कर लिया, ये अच्छे से उबल गया। अब इसमें रख देंगे स्टील का स्टैंड। आप स्टैंड की जगह स्टील की कटोरी भी रख सकते हैं। अब इसमें रख देंगे ये आंवले जो हमने छलनी में डालकर रखे हैं। गैस की फ्लेम को हाई पर रखेंगे और इनको 80% तक ही पकाएंगे, यानी कि इनको थोड़ा कच्चा रखेंगे, ज़्यादा नहीं गलाएंगे। अब इनको ढककर 10 मिनट के लिए पकाएंगे, लेकिन इनको बीच-बीच में चेक ज़रूर करते रहेंगे। 10 मिनट हो गए इनको पकते हुए। हमने इनको बीच-बीच में भी चेक किया था। आप चाकू से भी चेक कर सकते हैं इनको इसी तरह से। किसी-किसी आंवले में तो ये हल्के से क्रैक भी आ गए। ये देखिए, इस तरह के। हमें अचार बनाने के लिए इतने पके ही आंवले चाहिए। अब गैस को बंद कर देंगे और इनको थाली में निकाल लेंगे।
आंवले थोड़े ठंडे हो गए, अब इनकी गुठली निकाल लेंगे। जब आप इनको अंगूठे से हल्के से दबाएंगे तो ये अपने आप ही टूट जाएंगे और यदि ये टूट नहीं रहे हैं तो आप चाकू से भी काट कर गुठली को निकाल सकते हैं। वैसे आप लोग इसको तोड़े बिना ही साबुत आंवले का भी अचार डाल सकते हैं, लेकिन आंवले की गुठली निकाल कर अचार बनाएंगे तो जब हम इसको खाएंगे तो बार-बार गुठली निकालनी नहीं पड़ेगी। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको ये अचार की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना और बेल आइकॉन को भी ज़रूर दबा देना ताकि मेरी आने वाली नई नई रेसिपीज़ आप तक आसानी से पहुंच जाए। और वीडियो को भी पूरा ही देखना ताकि आप लोग भी amle Ka Achar अच्छे से बना पाएँ। सर्दियों में आंवले खाने से ये सर्दी खांसी से तो बचाव करता ही है, साथ में मौसमी बीमारियों से भी दूर रखता है। ये मेटाबॉलिज्म को भी बढ़ाता है और विटामिन सी के साथ साथ ये कैल्शियम का भी बहुत अच्छा सोर्स है। ये देखिए, हमने इनके छोटे-छोटे पीस कर दिए। अब इनको धूप में रख देंगे और अब कढ़ाई में डालेंगे डेढ़ कटोरी सरसों का तेल। तेल सरसों का ही होना चाहिए, सरसों के तेल में अचार ज़्यादा अच्छा बनता है। इसको अच्छे से गर्म करना है। यदि तेल को गर्म करके अचार में डालते हैं तो जो ये सरसों के तेल में हल्की सी स्मेल होती है ये भी ख़त्म हो जाती है और अचार काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है और टेस्टी भी बहुत लगता है। तेल अच्छे से गर्म हो गया, इसमें धुआं उठने लगा है। अब गैस को बंद कर देंगे और कढ़ाई को साइड में रख देंगे और फ्राई पैन को गैस पर रख देंगे। अचार के लिए तेल तो हमने गरम कर लिया, अब अचार का मसाला तैयार कर लेते हैं। पैन में डालेंगे एक चम्मच जीरा। गैस को हमने बंद ही कर रखा है। जब सारा मसाला पैन में डाल देंगे उसके बाद ही गैस को ऑन करेंगे। दो चम्मच डालेंगे सौंफ, बीस से पच्चीस डालेंगे इसमें साबुत काली मिर्च। काली मिर्च से अचार में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और आधी चम्मच डालेंगे मेथी, एक चम्मच राई, एक चम्मच पीली सरसों और एक चम्मच डालेंगे काली सरसों। आपके पास पीली सरसों और राई नहीं है तो इनको स्किप कर सकते हैं। और वन फोर्थ चम्मच डालेंगे अजवाइन, वन फोर्थ चम्मच ही डालेंगे इसमें कलौंजी। अब गैस को ऑन कर देंगे और इनको भून लेंगे। अचार में मसाले को भून कर डालते हैं तो अचार में मसाले की बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और मसाले को अगर अचार में भून कर डालते हैं तो अचार में नमी भी नहीं रहती और अचार लंबे टाइम तक चलता है, ख़राब नहीं होता। यदि अचार में थोड़ी सी भी नमी रह जाती है तो अचार बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। आप इस तरीके से अचार बनाएंगे तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। दो मिनट में ही मसाला अच्छे से भुन गया।
इसको इतना ही भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना। गैस को बंद कर देंगे और अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए, हमने आंवले को पाँच घंटे के लिए धूप में रखा था। इनका मॉइस्चर ख़त्म हो गया। यदि आंवले को हम धूप में नहीं रखेंगे तो अचार बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाएगा, इसलिए इनको धूप में रखना ज़रूरी है। इस तरह के हो जाने चाहिए, इनको सुखाना नहीं है, सिर्फ इनका मॉइस्चर ही ख़त्म करना है। अब इनको साइड में रख देंगे। ये मसाला भी ठंडा हो गया अच्छे से। अब लेंगे मिक्सी का जार और इसमें मसाले को डाल देंगे। अब इसको पीस लेंगे। ये देखिए, हमने मसाले को दरदरा पीसा है, ज़्यादा बारीक नहीं किया है। अचार के लिए मसाला इतना दरदरा ही होना चाहिए। अब तेल भी ठंडा हो गया, ये हल्का सा गुनगुना है, ज़्यादा गर्म नहीं है। अब सबसे पहले इसमें डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर ताकि ये थोड़ी पक जाए। थोड़ी सी डाल देंगे इसमें हींग और डेढ़ चम्मच डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। मिर्च भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। वैसे ये अचार थोड़ा चटपटा ही अच्छा लगता है। एक चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे अचार का कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। ये मिर्च तीखी नहीं होती बिल्कुल भी। और आधी चम्मच डालेंगे पीली सरसों, एक चम्मच डालेंगे राई। अब इनको मिक्स कर देंगे। राई और पीली सरसों अचार में थोड़ी सी बिना भुने और साबुत डालते हैं तो अचार का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और यदि आपके पास राई और पीली सरसों नहीं है तो आप एक चम्मच काली सरसों भी डाल सकते हैं। और आप लोग राई, पीली सरसों, काली सरसों तीनों ही नहीं डालना चाहते तो आप इनको स्किप कर सकते हैं। एक बात का ध्यान ज़रूर रखना है, तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। यदि तेल ज़्यादा गर्म होगा तो इसमें मसाला डालेंगे तो डालते ही जल जाएगा, इसलिए तेल हल्का सा गुनगुना ही होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें डाल देंगे ये आंवले जो हमने धूप में सुखाए थे और साथ में ही डाल देंगे ये मसाला जो हमने मिक्सी में पीसा था, सारा ही इसमें डाल देंगे। अब इसको बिल्कुल सूखी हुई चम्मच से मिक्स कर देंगे अच्छे से। जब आप लोग अचार को डब्बे में से भी निकालेंगे तब भी चम्मच सूखी हुई होनी चाहिए। यदि चम्मच हल्की सी भी गीली हुई तो अचार में फंगस लग सकती है। और अचार को जिस भी डब्बे में रखेंगे वो भी बिल्कुल साफ़ होना चाहिए। यदि डब्बा भी साफ़ नहीं हुआ या फिर डब्बे में भी थोड़ी सी भी नमी होगी तो भी अचार ख़राब हो सकता है। आप इन छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो आपका अचार 5 साल तो क्या कभी भी ख़राब नहीं होगा। हमने इसमें एक किलो आंवले के हिसाब से तेल डाला है। मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी कि आप ज़्यादा अचार डालेंगे तो उसमें कितना तेल डालना चाहिए। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया।
अब अचार को डब्बे में डाल देंगे। मेरे पास थोड़ी सी लाइट की प्रॉब्लम हो गई तो मैं कढ़ाई को यहाँ से हटा लेती हूँ। आप जिस भी डब्बे में अचार डालेंगे वो कांच का या फिर चीनी मिट्टी का हो तो ज़्यादा अच्छा है, और तांबा, पीतल, एल्यूमिनियम का डब्बा तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। इस अचार को आप अभी भी खा सकते हैं। ये इंस्टेंट आंवले का अचार तैयार है। फिर भी आप इसको यदि पाँच से सात दिन धूप में कॉटन के कपड़े से ढक कर रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। अब मैं आपको बताती हूँ, यदि ज़्यादा अचार डालते हैं तो कितना तेल डालना चाहिए। आप जिस भी डब्बे में अचार डालेंगे तो ये देख लेना, जिस डब्बे में आप अचार डालेंगे यदि डब्बा पूरा अचार का भरा है तो आपको वो डब्बा आधा तेल का भरना है, पूरा नहीं। क्योंकि जब हम धूप में अचार को रखेंगे तो तीन चार दिन में ही अचार नीचे बैठ जाएगा और तेल में डूब जाएगा, और अचार तेल में डूबा रहेगा तो कभी भी ख़राब नहीं होगा। दोस्तों, आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक और शेयर भी करना अपने दोस्तों में। मुझे अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।